गाइस आज ट्रिग्नोमेट्री में एक्सरसाइज 8.2 को स्टार्ट करते हैं। तो 8.2 के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको कुछ बातों को ध्यान रखना है, जैसे कि साइन, कॉस, टेन, इन तीनों के एंगल्स याद होने चाहिए। एंगल 30 डिग्री, 45 और 60, ये तीनों ही बस पता होने चाहिए। 0 90 ना पता हो या ना हो कोई दिक्कत नहीं है, सबसे ज़्यादा रिपीट इसी से करते हैं। तो साइन 30, 45, 60 यही तीनों याद रखना। इसका होगा वन अपॉन में टू, इसका होगा वन अपॉन में रूट टू, इसका होगा रूट थ्री बाय टू। यानी शुरुआत के तीनों आपको याद रखने हैं, उसके बाद में ये दोनों अपने आप याद हो जाएंगे। कैसे? अभी लिख दिए, लिखने के बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसको ऐसे पलट दूं तो ये रूट थ्री बाई टू इसके नीचे आ जाएगा, ये वन बाई रूट टू ऐसे ही रहेगा और ये वन बाई टू इसके नीचे आ जाएगा। रही बात टेन की, तो टेन को याद करने का तरीका है कि टेन का एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, tan equals to sine theta upon में कॉस थीटा। ठीक है, तो ऐसे ही साइन के नीचे कॉस को रखना है और टू से टू कट जाएगा तो आ जाएगा वन अपॉन में root three. Same one upon root two के नीचे वन अपॉन रूट टू को रखेंगे तो रूट टू से रूट टू कट जाएगा तो आ जाएगा वन। ऐसे ही रूट थ्री बाई टू के नीचे रखेंगे वन अपॉन टू को तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा रूट थ्री अपॉन में वन। वन को हम इग्नोर करते हैं तो हमारा होगा रूट थ्री। तो सारे याद हो गए। साइन का one upon two, one upon root two, root three by two, इसको क्या करना है, उसके बाद में कॉस को याद रखना है, इसको पलट देना है, यानी रूट थ्री बाई टू इधर आ जाएगा, वन बाई रूट टू ऐसे ही रहेगा, वन बाई टू इधर आ जाएगा। और रही बात टेन की, तो टेन के लिए आपको याद फॉर्मूला याद रखना है साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, जिसमें इसके, इसके बटे में इसको रख देना, यानी इसके अपॉन में इसको रख देना, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो वन अपॉन रूट थ्री, इस रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा तो वन आ जाएगा, ऐसे इस टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो आएगा root three by one, one को हम इग्नोर करते तो आ जाएगा रूट थ्री। ये याद हो गए तो उसके बाद में इस एक्सरसाइज को करना आसान हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।